परिजये जब इससे होकर विद्युधारा गुजरती है तो यहाँ चुम्बक की तरह काम करती है विद्यार्थियों आप भी रवी की ही तरह इसके बारे में और कुछ जानने के लिए ललाईत होंगे अतह आज हम गतिमान आवेश और चुम्बक की तरह के बारे में पता लगाएंगे एमपियर का परिपथिय नियम परिभाशित करना परिनालिका तता टौराइट को परिभाशित करना दो समनांतर विद्युधारा वाही चालकों के बीच बल का मुल्यांकन करना आयताकार विद्युधारा पाश पर बल आघून की गढ़ना करना परिक्रमी इलेक्ट्रोन का चुम्ब की द्विध्रुव आगूण की गणना करना, चलकुंडली ग्यालवनो मीटर की व्याख्या करना, ग्यालवनो से एमीटर और वोल्ट मीटर में बदलना. एंपियर का परिपथिय नियम एंपियर का परिपथिय नियम बताता है कि पाश के माध्यम से गुजरने वाली विद्युधारा बंद पाश के चारो ओर चुम्बकिय शेत्र को समाकलित करता है यह बताता है कि किसी बंद पत के अनुदिश चुम्बकिय शेत्र बी का समाकलन प्रिष्ट से प्रवाहित होने वाली कुल विद्युधारा आई के मियुशून्य गुना होती है गणितिय रूप से इसे बंद समाकलन बी डॉट डी यल बराबर मियुशून्य आई द्वारा प्रदर्शित किया जाता है विद्युधारा विन्यास की चुम्बकिय शेत्र की गणना के लिए यह साधारन तरीका है जिसकी उच्च सम्मिती है अनन्त विद्युध धारवाही तार पर चुम्बकिय शेत्र हमें तार से आरदूरी पर चुम्बकिय शेत्र की गणना करनी है सम्मेति द्वारा पाश के सभी बिंदुओं पर चुम्बकिय शेत्र B का परिमार समान है और किसी बिंदु पर इसकी दिशा वृत के अनुदिश लंबवत है वृत्ताकार पाश के चारो ओर चुम्बकिय शेत्र B का प्रिष्ठ समाकलन B और 2π.R के बराबर दिया हुआ है हम पाते हैं कि B बराबर मियू शून्य आई बटे 2π.R उदाहरण विद्य धारवाही चालक के कारण चुम्बकिय शेत्र पर एक उदाहरण लेते है एक लंबा सीधा चालक 120 एंपियर विद्य धारा का वेहन करता है चालक से कितनी दूरी पर चुम्बकिय शेत्र के प्रभाव से विद्य धारा 0.8 गुणे 10 घातांग घटा 4 टेसला के बराबर होगी चलिए इसका हल देखते है यहाँ दिये हुए मान है हम जानते है समीकरण में मानों को प्रतिस्थापित करने पर हम पाते है कि यहाँ चालक से 0.3 मीटर की दूरी पर चुम्बकिय शेत्र उत्पन्न होता है जब 0.8 गुणे 10 घातांग रिण 4 टेसला के बराबर विद्य धारा होती है परिनालिका परिनालिका विद्य धारावाही तार है जो दक्षिन वृत्ताकार बेलन के सतह के चारो और लिप्टा होता है एक लंबी परिनालिका के भीतर चुम्बकिय शेत्र को प्राप्त करने के लिए हम एक आयताकार पाश ABCD के बारे में विचार करते हैं रेखा खंड AB, लंबाई L, परिनालिका के अक्ष के समानांतर है किसी भी आयताकार पत ABCD के लिए समाकलन चार समाकलनों से बनता है जिनमें प्रत्येक में एक रेखा खंड होता है इससे हमें प्राप्त होता है B.DL का बंद समाकलन बराबर B.DL का A से B तक का समाकलन यह B.L के बराबर होता है M.P.R के परिपतिय नियम के अनुसार B.DL का बंद समाकलन बराबर μ.N.I.L जहां L लंबाई के प्रती इकाई फेरों की संख्या है उप्रियुक्त दो समी करोणों से हम पाते हैं B बराबर μ.N.I. टोराइड डोनट आकरती के क्रोड के चारो ओर विद्धु धारावाही तार से लपेटा हुआ होता है एक आदर्श टोराइड में तार को सटा सटा कर लपेटा जाता है ताकि चुम्बकिये शेत्र पूरी डोनट से बाहा शेत्र में सिमित रहे सम्मिती द्वारा किसी चुम्बकिये शेत्र B का परिडाम आर्त्रिज्या वाले किसी वृत्ति के सभी बिंदूओं और निर्देशित स्पर्ष जाके रूप में वृत्ति के किसी बिंदू पर समान होता है। इस प्रकार वृत्ताकार पाश के चारो ओर चुम्बकिये शेत्र का समाकलन B और दो पाई आर के बराबर होता है। एंपियर के परिपथिये नियम के अनुसार B.DL का बंद समाकलन बराबर म्यूश्यून एन आई जहां N फेरो की कुलसंख्या है। उपर की दो समीकरणों से हम पाते हैं B बराबर म्यूश्यून एन आई बटे दो पाई आर। समनांतर विद्धुधाराओं से उत्पन्य चुम्बकिय शेत्र यह समान दिशाओं में दो समनांतर चालकों की विद्धुधारा के कारण संयुक्त चुम्बकिय शेत्र को प्रस्तुत करता है। चुम्बकिय शेत्र का यह प्रतिमान दो चालकों के बीच आकर्षण का सूचक है. यह विप्रिद दिशाओं में दो समानांतर चालकों की विद्धुधारा के कारण संयुक्त चुम्बकिय शेत्र को प्रस्तुत करता है। दो समानांतर धारावाही चालक के बीच का बल हम विचार करते हैं कि लंबे, सीधे और समानांतर तार के दो टुकडे आर दूरी पर हैं और विप्रिद दिशाओं में आई एक और आई दो विद्धुधारा का वहन करते हैं। तार एक विद्धुधारा आई एक का वहन करते हैं और तार एक तक सभी बिंदुओं पर चुम्बकिय शेत्र बीवन स्थापित करते हैं। यह चुम्बकिय शेत्र तार दो के उर्ध्व गामी अभी लंबवत निर्देशित करता है और इसका परिमार म्यू शून्य आई एक बटे दो पाई आर के बराबर है। तार एक के कारण तार दो पर चुम्बकिय शेत्र का परिडाम म्यू शून्य आई एक आई दो एल बटे दो पाई आर द्वारा दिया जा सकता है। के होने की स्थिती में तारों के बीच लगने वाले बल विपरीत हैं और आकरशित होते हैं। एक एंपियर हम जानते हैं कि F बराबर μू शून्य बटे दो पाई गुणे I1, I2 बटे आर जब I1 बराबर I2 बराबर एक एंपियर और आर बराबर एक मीटर तब F का मान बराबर दो गुणे दस पर घातांक रिंड साथ न्यूटन प्रति मीटर अतह एक एंपियर वह विद्युद्धारा है जो अनंत लंबाई के दो सामानांतर चालकों में प्रतियक से होकर गुजरती है और निर्वात में एक मीटर अलग है तो इससे चालक की प्रति मीटर लंबाई पर दो गुणे दस पर घातांक रिंड साथ न्यूटन बल प्रति चा के बारे में विचार करते हैं जिसकी A और B भुजाएं बाहा एक समान चुम्बकिये शेत्र B में स्थापित है सतह पर अधो लंब B के साथ ठीटा कोन बनाता है जब विद्युद्धारा आई पाश से होकर गुजरती है तो प्रतियक सरलखंड बल का अनुभव करता है बल F1 और F3 के समान परिमाण है उनकी दिशाएं विपरीत और समरेख है अतह इन बलों के कारण नेट बल और आघूर्ण शूने है बल F2 और F4 परिमाण और विपरीत दिशा में समान है अतह वे कोई विशुद्ध बल उत्पन नहीं करते हैं हलाकि दोनों बल सनरेख नहीं है वे बल लगाकर पाश पर आघूर्ण उत्पन करते हैं जिससे बल और उत्तोलक के गुणन के बराबर परिमाण उत्पन होता है जो IAB sinθ के बराबर है जहां A5 का शेत्रफल है उपरियुक्त समीकरण को इस प्रकार लिखा जा सकता है टाव बराबर MB sinθ जहां M चुम्बकिये द् द्विध्रूफ सम्वेक का परिमाण है टाव बराबर M और B का वेक्टर गुणन फल विद्धारा पाश चुम्बकिये द्विध्रूफ विद्धारा आई के वाहक किसी वृत्ताकार विद्धारा पाश पर चुम्बकिये द्विध्रूफ आगुण M और शेत्रफल A है तो दिया हुआ है कि M बराबर शेत्र A और R कैप का गुणन फल M की दिशा दक्षण हस्त अंगुष्ठ नियम द्वारा दिया हुआ है दक्षण हस्त अंगुष्ठ नियम बताता है कि विद्धारा की दिशा दाहिने हाथ की चार मुडी हुई उंगलियों की ओर निर्देशित करती है तो फैला हुआ अंगुठा चुम्बकिये द्विध्रूफ आगुण की दिशा को निर्देशित करता है परिक्रमी इलेक्ट्रोन का चुम्बकिये द्विध्रूफ इलेक्ट्रोन की कक्षिये गती से उत्पन्न होने वाला चुम्बकी आगुण दिया हुआ है EVR बटेदो इस चुम्बकी आगुण की दिशा सतह पर लंबवत पड़ती है यदि ME इलेक्ट्रोन का द्रव्यमान है एक परिक्रमी इलेक्ट्रोन की परिमाण के साथ कोडिये आगुण प्राप्त करता है I बराबर ME VR उप्रयुक्त दोनों समी करणों से हम पाते हैं μू L बराबर रिण E बटे 2ME गुणे L रडात्मक दिशा बताती है कि दो सादिश विपरीद दिशा में है घुण चुम्ब किये अनुपात μू L बटे L बराबर E बटे 2ME एक इलेक्ट्रॉन के लिए इसका मान 8.8 गुडे 10 पर घातांक 10 कुलम प्रती किलोग्राम है बोर मैगनेटॉन μू B बराबर E H बटे 4 पाई ME उसका मान अचर और 9.27 गुडे 10 पर घातांक 24 एटियम वरक के बराबर है चल कुंडली गैल्वेनोमीटर गैल्वेनोमीटर एक यंत्र है जिसका उप्योग, एमीटर और वोल्ट मीटर दोनों के बनाने में होता है यह उस सिद्धान्त पर काम करता है जिसमें एक समान चुंबकिये शेत्र में विद्युधारवाहिक कुंडली को लटका कर घूर्णन महसूस किया जाता है और लटकती हुई कमानी को मरोड कर प्राप्त संचित आगूर्ण को संतुलित करता है गैल्वनोमीटर एक यंत्र है जिसे किसी बेलनाकार नर्म लोह क्रोड पर कई फेरों में लपेटे हुए चालकतार से बनाया जाता है इसे कमानी से लटकाया जाता है और माप के लिए इसमें वाहक विद्युद्धारा आई होती है धुरूफ के टुकडे बेलनाकार होते हैं ताकि कुंडली चुम्बकिये शेत्र में परिक्रमन कर सके जिससे सभी जगे त्रिजिबल हो यह त्रिजिबल तै करता है कि विक्षेपित आगुण विद्युद्धारा का समानुपाती और सर्वदा अचर हो चल कुंडली गैल्वनोमीटर का मान्दंड किसी गैल्वनोमीटर के लिए अविचल विक्षेपण दिया हुआ है यहां N कुंडली के फेरों की संख्या है A कुंडली का शेत्रफल है और K कुंडली का एंठन नियतांक है गैल्वनोमीटर द्वारा जब इकाई विद्युद्धारा प्रवाहित कर इसमें विक्षेपण उत्पन्य कराया जाता है तो इसका वर्णन गैल्वनोमीटर की वोल्टेज ग्रहता के रूप में किया जाता है विद्युद्धारा ग्रहता फाई बटे आई के बराबर होती है जो एंब्यवनोमीटर द्वारा जब इसके अनुदिश इकाई वोल्टेज प्रवाहित कर इसमें विक्षेपण उत्पन्य कराया जाता है तो इसका वर्णन ग्यैल्वनोमीटर की विद्युद्धारा ग्रहता के रूप में किया जाता है वोल्टेज ग्रहता फाई बटे वी के बराबर होती है जो एन बी ए आई बटे के वी के बराबर होता है ग्यैल्वनोमीटर से एमीटर में परिवर्तन किसी परिपथ में विद्युद्धारा के माप के लिए एमीटर को आवश्यक रूप से परिपथ के श्रिणी क्रम में स्थापित किया जाता है ताकि इससे गुजरने वाली विद्युद्धारा को मापा जा सके गैलवनोमीटर के क्रम को विस्तरित किया जा सकता है और इसके साथ ही गैलवनोमीटर के सामानांतर निम्न प्रतिरोधी S जोड़कर समतुल्य प्रतिरोध कम किया जा सकता है प्रतिरोध S शंट कहलाता है गेलविरमीटर और समानांतर प्रतिरोध संयोजन एमीटर कहलाता है V बराबर IG और G का गुडण फल या V बराबर IS और S का गुडण फल दोनों समी करणों को समान करने पर हम पाते हैं S बराबर IG बटे IS गुडण जी हम जानते हैं कि I बराबर IG धन IS यहां S का मान बराबर IG बटे I, रिण, IG गुडे G S के इस मान से Emitr, व्रिहत, विद्धुधारा I तक और निम्न विद्धुधारा मापने में सक्षम होता है गैलवनोमीटर से वोल्ट मीटर में परिवर्तन किसी परिपत में दिये गए उपखंड के अनुदिश विभिन विभव के माप के लिए वोल्ट मीटर को विद्धुधारा के उन उपखंडों के साथ समनान तर जोड़ा जाता है इस परिसर को विस्तरित किया जा सकता है और गैलवनोमीटर के साथ एक श्रेणी क्रम प्रतिरोधी आर को जोड़कर समतुल्य प्रतिरोध बढ़ाया जा सकता है गैलवनोमीटर और श्रेणी क्रम प्रतिरोधी संयोजन वोल्ट मीटर कहलाता है परिपत पर ओम का नियम लागू करने पर हम पाते हैं V बटे RS धन जी बराबर IG इसे निम्न तरीके से भी लिखा जा सकता है RS बराबर V बटे IG रिण जी RS को गैलवनो मीटर के श्रेणी क्रम में इस क्रम में जोड़ा जाता है ताकि इसका उपियोग वोल्ट मीटर के रूप में हो वोल्ट मीटर का उच्च प्रतिरोध RS धन जी है क्या आप जानते हैं? परिनालिका कुंजी का उपियोग किसी यंत्र को नियंत्रत करने में होता है यह व्युद्ध चुम्बकी उर्जा का उपियोग करता है ताकि व्युद्ध उर्जा को यांत्रिक उर्जा में परिवर्तित किया जा सके स्थापन और नियंत्रन प्रणाली में गैलवनमीटर प्रक्रिया के लिए आधुनिक उपियोग है परिनालिका का उप्योग, स्वचालित, गियर बॉक्स, सिलेक्टर्स, पेट्रोल कैप लॉकिंग, कमपन इंजन समन्वा योजन और सुरक्षा प्रणाली के समाकलन के लिए होता है सारांज आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संशेप में दोहराए एंपियर का परिपथिय नियम बताता है कि पाश के माध्यम से गुजरने वाली विद्धुधारा बंद पाश के चारो और चुम्बकिये शेत्र को समाकलित करता है एक परिनालिका दक्षण वृत्य बेलन की सतह के चारो ओर विद्धुधारवाही तार के चारो ओर लपेटा होता है टोराइड डोनट आकरती के क्रोड के चारो ओर विद्धुधारवाही तार से लिप्टा हुआ होता है दो चालक तारों में जब विद्युद्धारा समान दिशाओं में होती है तारों के बीच के बल में आकरशन होता है एक एंपियर वविद्युधारा है जो अनंत लंबाई के दो सामानांतर चालकों में प्रतेक से होकर गुजरती है और निर्वात में एक मीटर अलग है तो इससे चालक के प्रती मीटर लंबाई पर दो गुणे दस से बढ़कर घातांग रिन साथ न्यूटन बल प्रती चालक पर अनभव होता है दक्षण हस्त अंगुष्ठ नियम बताता है कि विद्युधारा की दिशा दाहिने हाथ की चार मुड़ी हुई अंगलियों की ओर निर्देशित करती है तो फैला हुआ अंगुठा चुम्ब की द्विध्रुव आगुण की दिशा को निर्देशित करता है चल कुंडली गैलवनमीटर उसे धांत पर काम करता है जिसमें एक समान चुम्ब की चेतर में विद्धारावाही कुंडली को लटका कर घुणन महसूस किया जाता है जो लटकती हुई कमानी को मरोड कर प्राप्त संचित आगुण को संतुलित करता है गैलवनमीटर की वो और श्रेणी करम प्रतिरोधी संयोजन वोल्ट मीटर कहलाता है